नमस्कार। चार दिन पहले जब फ़िल्म adipurush का टीजर रिलीज़ हुआ, तब से लेके अभी तक चारों तरफ़ एक हंगामा है, एक शोर है। फ़िल्म इंडस्ट्री में, चैनल्स में, जर्नलिज्म में, एडवर्टाइजर्स में, संत समाज में चारों तरफ़ एक शोर है, चारों तरफ़ डिबेट्स हो रही है, चारों तरफ़ भली बुरी बातें कही जा रही हैं। मेरे पास भी सैकड़ों फ़ोन आए होंगे, सभी चैनल्स से फ़ोन आए, जितने सभी जर्नलिस्ट हैं, बड़े बड़े जर्नलिस्ट और सभी सभी के फ़ोन आए। They wanted my reaction on that, on the teaser, कि आपको कैसा लगा, आपके क्या रिएक्शन है, आप क्या सोचते हैं इस बारे में। मैं आपको सच बताऊँ, मैंने एक भी शब्द किसी से नहीं कहा, मैंने बात ही नहीं की उस विषय में। मैंने कहा नहीं, मुझे कुछ नहीं कहना है। लेकिन मुझे लगा कि मुझे आपसे कुछ बात तो करनी चाहिए, आपसे करनी चाहिए। मेरे मन में बहुत सारी बातें बहुत सारे समय से आती रही हैं और इस हंगामे को लेकर, इस इशू को लेकर मुझे लगा कि शायद यह सही समय है जब मैं अपनी बातें आपके साथ शेयर कर सकूँ। दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। ramayan, महाभारत, श्रीमद् भागवत जैसे जितने भी ग्रंथ हैं, शास्त्र हैं, ये हमारी सांस्कृतिक और धार्मिक धरोहर है। यह हमारी संस्कृति है, यह हमारी जड़ है। सारी मानव सभ्यता के लिए यह नींव के समान है और न तो नींव को हिलाया जा सकता है और न ही जड़ को बदला जा सकता है। नींव या जड़ से किसी भी तरह का खिलवाड़, किसी भी तरह की छेड़छाड़ बिल्कुल भी ठीक नहीं है। हमें इन शास्त्रों से संस्कार मिलते हैं, जीवन का आधार मिलता है। ये धरोहर ही हमें जीने की कला सिखाती है। हमारी संस्कृति विश्व की सबसे प्राचीन संस्कृति है। हमारी हर पीढ़ी इसे युगों युगों से आत्मसात करती आ रही है, जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है ढाई साल पहले जब कोरोना आया था तो कोरोना ने लोगों की धार्मिक भावनाओं को तब से लेकर आज तक और भी प्रबल कर दिया है। हमारी धार्मिक परंपराओं और मान्यताओं को और अधिक पुष्ट किया है इस महामारी ने। टीवी पर जब धारावाहिक ramayan प्रसारित हुई थी कोरोना के दौरान, तो ramayan ने एक विश्व रिकॉर्ड बनाया। आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं। ये एक बहुत बड़ा संकेत है हमारी मान्यताओं और परंपराओं की प्रामाणिकता का। इस बार यानी 2020 में ramayan आज की युवा पीढ़ी ने भी देखी और 35 साल पहले बनी ramayan को पूरी श्रद्धा और आस्था से देखा, समझा और आत्मसात किया।
आज जो बेहिसाब लोग मुझसे मिलते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा संख्या टीनेजर्स की होती है। दोस्तों 500 साल के संघर्ष, अथक प्रयत्न और जद्दोजहद के बाद, न जाने कितना रक्त बहाने के बाद हमें राम मंदिर के पक्ष में निर्णय मिला और वहाँ एक भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है, जो 2024 तक पूरा भी हो जाएगा। अप्रिशिएट करने वाली बात यह है कि मंदिर को भव्यता देने के साथ साथ उसकी आत्मा और मौलिकता को ज्यों का त्यों रख कर यह मंदिर बन रहा है। हमें अपनी सभी सांस्कृतिक और धार्मिक धरोहरों और मान्यताओं को जैसी वो है, वैसी ही बनाए रखना चाहिए। उनमें किसी भी तरह के बदलाव की न तो ज़रूरत है, न करना चाहिए और न ही किसी को, किसी और को करने देना चाहिए।